हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं धर्म से आप क्या समझते हैं। दोस्तों धर्म से आप क्या समझते हैं, सामाजिक जीवन में इसका क्या महत्व है, तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। दोस्तों व्हाट डू यू दोस्तों what do you understand by religion, what is its importance in social life. अथवा प्रश्न है कि धर्म की प्रगति में बाधक तत्वों का वर्णन। और अथवा में एक और प्रश्न दिया गया है कि धर्म को परिभाषित करते हुए हिंदू धर्म की मुख्य विशेषताएँ बताइए और सामाजिक जीवन में धर्म का क्या महत्व स्पष्ट कीजिए। तो चलिए दोस्तों सारे के सारे प्रश्नों के जवाब मिलेंगे आप लोगों को इस वीडियो में, तो आप लोग को वीडियो में कंटिन्यू बने रहना है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग बात करने वाले हैं धर्म की उत्पत्ति। तो दोस्तों मतलब धर्म की उत्पत्ति के सिद्धांत। तो दोस्तों प्रमुख सिद्धांत है, सबसे पहला सिद्धांत है मानववाद, दूसरा है प्रकृतिवाद, तीसरा है आत्मवाद और टोटमवाद एवं प्रकार्यवाद। प्रत्येक वस्तु में जीव है। दोस्तों भौतिक वस्तुओं में चेतना होती है। दोस्तों भौतिक वस्तुओं में चेतना होती है। इस सिद्धांत के मतलब इस सिद्धांत को मानने वालों ने जीवन या शक्ति को माना पुकारा है। इसके अनुसार शक्ति मौन के कारण दोस्तों शक, अनुसार शक्ति मौन के कारण होती है। माना को अपन दोस्तों माना को अपना आराध्य मानकर श्रद्धा भाव से पूजने लगे। यह सिद्धांत माना सिद्धांत कहलाता है। दोस्तों मैक्स मूलर ने कहा है कि यह असीम प्रकृति की उत्तेजना एवं अनुभूति है जिससे धर्मों की उत्पत्ति हुई है। यह शक्ति यानी प्रकृति धीरे धीरे ईश्वरीय रूप से पूजी जाने लगी और इसने धर्म का रूप ले लिया। यह सिद्धांत प्रकृतिवादी सिद्धांत कहलाता है। दोस्तों स्पेंसर तथा टायलर के अनुसार धर्म की उत्पत्ति आत्मा से हुई है। आत्मा शरीर में रहने से शरीर कार्यरत है और आत्मा न रहने पर शरीर मृत हो जाता है। आत्मा अमर है, शरीर से पृथक होकर आत्मा स्वतंत्र रूप से अपना अस्तित्व बनाए रखती है। प्रारंभ में आत्मा को मानव ने भय एवं श्रद्धा को मिश्रित मिश्रित दृष्टि से देखा है। बाद में इसने धर्म का रूप ले लिया। आत्मा को बाद में अनेक रूपों में देवी देवताओं के रूप में पूजा जाने लगा। यह धर्म का आत्मा सिद्धांत कहलाता है। तो दोस्तों ऐसे तो परिभाषाएं काफ़ी दी गई हैं जो कि हम सब तो नहीं दे सकते हैं, काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी। तो हम लोगों ने दो देखी, अभी हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो चलिए दोस्तों अभी हम लोग देख लेते हैं धर्म के कार्य यानी दोस्तों फंक्शंस ऑफ रिलीजन। दोस्तों धर्म के मुख्य कार्य निम्न प्रकार के हैं। सबसे पहला जो धर्म का कार्य होता है कि धर्म लोगों को मानसिक तनावों एवं संवेगों से मुक्ति दिलाता है। और दूसरा है कि धर्म सामाजिक मूल्यों तथा मान्यताओं की रक्षा करता है। तीसरा है धर्म समाज में नैतिकता को बनाए रखने में सहायक है। और चौथा है धर्म समाज में एकता पैदा करता है। पांचवा है धर्म सामाजिक नियंत्रण का कार्य भी करता है। और छठवां है कि धर्म व्यक्ति की सुरक्षा की भावना पैदा करता है। सातवां है कि धर्म मानव में सद्गुणों का विकास करता है। और आठवां है कि धर्म पवित्र तथा अपवित्र में भेद करता है। अब देख लेते हैं हम लोग दोस्तों धर्म की विशेषताएं यानी दोस्तों कैरेक्टर दोस्तों कैरेक्टर दोस्तों चैरेक्टर दोस्तों चैरेक्टरेक चैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिलीजन यानी दोस्तों धर्म की विशेषताएँ। तो दोस्तों धर्म की निम्न विशेषताएँ हैं। सबसे पहली जो हमारी विशेषता है दोस्तों वो है धर्म पूजा अनुष्ठान आदि बाहरी क्रियाओं से प्रकट होता है। दूसरा है धर्म लोक परलोक दोनों से जोड़ने वाला है। तीसरा है धर्म आस्था श्रद्धा तथा भावनाओं से संबंधित है। चौथा है धर्म अवलोकन प्रयोग परीक्षण से अलग है। पांचवा है धर्म आत्मबल व शांति प्रदान करता है। छठवां है धर्म में वैज्ञानिक तर्कों का कोई महत्व नहीं है। सातवां है धार्मिक वस्तुएँ स्थान पवित्र माने जाते हैं। आठवां है धर्म अलौकिक शक्ति में विश्वास है। दोस्तों अब हम लोग देख लेते हैं धर्म का समाजशास्त्रीय महत्व। तो दोस्तों धर्म मानव कल्याण एवं विकास में सहयोग देता है। मानव अपने सामाजिक कार्यों में व्यक्तिगत तथा निजी हितों को केंद्रित न रखें, बल्कि धर्म से निर्देशित होकर सामाजिक या सामूहिक मानव हित से कार्य करें। धर्म का भारतीय सामाजिक ढांचे में निम्न बिंदुओं के आधार पर महत्व सिद्ध किया जा सकता है। सबसे पहला है आदर्श स्थापना। दोस्तों धर्म समाज के लिए आदर्श स्थापित करता है और व्यक्ति उस मार्ग पर चलकर मोक्ष प्राप्त करने हेतु सभी धार्मिक निर्देश मानकर सामाजिक और व्यक्तिगत कल्याण हेतु आदर्शों पर चलता है, इसलिए व्यक्ति के लिए धर्म आदर्श स्थापित करता है। दोस्तों दूसरा है सामाजिक एकाकीकरण। दोस्तों धर्म को दोस्तों धर्म जीवन को अलौकिक शक्ति से जोड़कर समाज विरुद्ध कार्यों से विरक्त रखकर सामाजिक एकीकरण स्थापित करता है और व्यक्ति सोचता है कि भगवान सब देखता है, उसे वैसा ही फल मिलेगा जैसे वह कार्य करेगा और सामाजिक एकीकरण में धर्म का प्रमुख स्थान है। तीसरा है दोस्तों विश्व बंधुत्व। दोस्तों विश्व के सभी धर्मों ने विश्व बंधुत्व को प्रमुख रूप से स्थापित किया है। मोहम्मद साहेब, यीशु, महावीर, जैन, महात्मा बुद्ध सभी ने धर्म के सहारे विश्व बंधुत्व को स्थापित किया है। चौथा है दोस्तों नैतिक नियंत्रण। दोस्तों मौलिक नियमों के अनुरूप चलना धर्म एवं नैतिक नियम के विरुद्ध चलना अधर्म माना जाता है। सद्भावना, परोपकार, सामाजिक कार्य, सत्य, समाज सेवा, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, बड़ों का सम्मान आदि सभी नैतिक नियम माने जाते हैं। धर्म नैतिक नियंत्रण से सामाजिक के सामाजिक के कार्यों हेतु निर्देशित करते हैं। पांचवा है दोस्तों व्यक्तित्व निर्माण। दोस्तों व्यक्ति समाज की इकाई है। धार्मिक निर्देश सत्य और समाज के मतलब समाज कार्य के रास्ते पर चलने को कहते हैं। इस तरह धर्म व्यक्तित्व निर्माण में सहायक है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं धार्मिक अवनति के कारण। तो दोस्तों पहला कारण है रूढ़िवादिता। दोस्तों पहला कारण है रूढ़िवादिता। दूसरा है दोस्तों कुरीतियों की उत्पत्ति। तीसरा है जटिलता और चौथा है वैज्ञानिक खोज। पांचवा है भाग्यवादिता और छठवां है अनेकता। सातवां है अंधविश्वास। आठवां है प्रौद्योगिकी और नौवां है पाश्चात्यकरण और दसवां है नगरीकरण। ग्यारहवां है संस्कृतिकरण संस्कृतिकरण। बारहवां है युद्ध। तीसरा और तेरहवां है तर्क। दोस्तों भारतीय समाज में हिंदू धर्म का महत्वपूर्ण स्थान है। धर्म की रक्षा, धार्मिक निर्देशों का पालन, धर्म हित कार्य सदैव समाज के लिए एवं व्यक्ति के लिए कल्याणकारी होता है। धार्मिक कृत्य मात्र ईश्वरीय पूजा न होकर एक जीवन शैली है। धर्म दोस्तों धर्म आचरण से जीवन जीने वाला व्यक्ति भौतिक संसार में सुखी जीवन जीकर परलोक में आनंद उठाता है। इस प्रकार धार्मिक निर्देशों का पालन करने वाला व्यक्ति दोनों लोकों में आनंद प्राप्त करता है, अर्थात धर्म लोगों, दोस्तों धर्म दोनों लोकों की व्यक्ति मतलब उन्नति का प्रमुख साधन है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।